Good morning class eleven. Class eleventh मैंने आपको बिजनेस, ट्रेड और commerce के बारे में फर्स्ट वीडियो में समझाया था। अब नेक्स्ट टॉपिक है आपका इंडस्ट्री। ये मैं आपको नोट्स में समझा रही हूँ, आपको इसके लिए डिटेल में आपको बुक से पढ़ना है। सेकंड, आप नोट्स को लेंथी बनाएँगे, ऐसे नहीं कि मैंने वन वर्ड लिख दिया तो आप वन वर्ड को उसको फिनिश कर देंगे, नहीं, आप उसको लॉन्ग बनाएँगे। अब फर्स्ट टॉपिक है what is the meaning of industry, because industry is the one part of business. तो इंडस्ट्री क्या है? The production of goods in factories या the people and activity involve in producing something providing in a service industry कह सकते हैं। किसी भी गुड्स का फैक्ट्री में प्रोडक्शन होना इंडस्ट्री कहलाता है, या उन सारे पीपल और उनकी सारी एक्टिविटी का इन्वॉल्व होना, मतलब दोनों का कंबाइन होकर कुछ प्रोवाइड या गुड्स को बनाना इंडस्ट्री के नाम से जाना जाता है। इंडस्ट्री आपका वर्ड लेटिन से भाषा से इंडस्ट्रिया का आया है, जिसका मतलब है डेलीगेंसी, हार्ड वर्क। मतलब इंडस्ट्री का मतलब जो वर्ड की उत्पत्ति है उसका काम ही है बताना हार्ड वर्क। तो जब इंडस्ट्री के बात आपके माइंड में आती है तो इंडस्ट्री का मतलब होता है आपको बहुत मेहनत करनी है। यदि आप एक छोटे से बिजनेस, क्योंकि इंडस्ट्री क्या है, बिजनेस का ही पार्ट है, तो बिजनेस को आपको समझाया था, यदि बिजनेस सेटअप करना है आपको बिजनेस को, तो आपको बहुत मेहनत करनी है, तभी आप सफलता पा सकते हैं। तो आपका इंडस्ट्री पार्ट में divided into three part, primary, secondary and tertiary. आप लोगों ने टेंथ क्लास में भी एसएस में पढ़ा होगा। प्राइमरी आपकी इंडस्ट्री होती है, सेकेंडरी होती है, टर्शरी होती है। और प्राइमरी जो आपकी इंडस्ट्री है is a divided into two part, extractive and genetic. तो सबसे पहले मतलब होता है प्राइमरी इंडस्ट्री क्या होती है? Primary industry means extraction and production of natural resources. मतलब आपका जो भी नेचुरल रिसोर्सेज से आपको मिल रहा है उसको एक्सट्रैक्ट करना और प्रोड्यूस करना। ओके स्टूडेंट, सेकंड है extractive, extract from natural sources. आपके पास जो नेचुरल सोर्सेज आ गया उसको एक्सट्रैक्ट करना, उसको आपको कैसे करना, सही करना, साफ सुथरा करना, तभी आप उसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद आपका नेक्स्ट आता है secondary. Secondary using material already been extracted, मतलब जब आपके वो मटेरियल जिनको प्राइमरी में एक्सक्रीट कर दिया, साफ़ कर दिया। आप ये चल करो, प्राइमरी का मतलब रिसोर्सेज से लेकर साफ़ करना और सेकेंडरी का मतलब साफ़ किए का प्रयोग करना। फिर सेकेंडरी आपका टू में डिवाइडेड है, आप देखते जाइए। This is manufacturing and second is constructing. दिख रहा है आपको आपको एरो दिख रहा है। तो सेकेंडरी को दो भागों में बांटा है, मैन्युफैक्चरिंग एंड कंस्ट्रक्टिंग। फिर मैन्युफैक्चरिंग का मतलब समझिए, producing goods through processing of raw material. Manufacturing का मतलब है गुड्स का रॉ मटेरियल से प्रोड्यूस करना। फिर हम आते हैं, फिर मैन्युफैक्चरिंग आपका analytical, synthetical, processing, assembly, four part में डिस्ट्रीब्यूट होता है। Analysis different element from the same material, इसका मतलब क्या है, एक ही मटेरियल से अलग अलग एलिमेंट को एनालाइज करना। Synthetic combine various ingredient into a new product, मतलब एक नए प्रोडक्ट को बनाने के लिए अलग कंबाइन करना, अलग अलग इंग्रेडिएंट को कंबाइन करना। ठीक है, जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल, आपने एक बॉटल बनाई तो बॉटल के लिए आपको अलग अलग चीजों से उसको कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट है प्रोसेसिंग, फिनिशिंग प्रोडक्ट, मतलब जो आपने बना लिया प्रोडक्ट उसको फिनिशिंग करना। फिनिशिंग मतलब उसको साफ सुथरा ढांचा देना, या कह सकते हैं फाइनल टच, सक्सेसिव स्टेज है, मतलब आगे की स्टेज है। Assembling different component parts to make a new product, मतलब असेंबलिंग का है मतलब जो डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट है, इस मतलब एक चीज को बनाने में पाँच कंपोनेंट लगते हैं, पाँचों कंपोनेंट को आपस में प्रोडक्ट के रूप में जोड़कर बनाना। फिर इसका सेकंड पार्ट है कंस्ट्रक्शन, और कंस्ट्रक्शन का मतलब होता है construct process like dam road. इसमें इंडस्ट्री का वो पार्ट आता है जिसमें आप किसी चीज का निर्माण करते हो। अब नेक्स्ट है आपका tertiary. Tertiary provide support to primary and secondary industry provide facility. Tertiary क्या करता है आपको, जो आपकी फर्स्ट और सेकंड है उनको सपोर्ट करता है। तो ये था आपका इंडस्ट्री के पार्ट जो कि बिजनेस के। अब commerc का पार्ट अब आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, आपको नेक्स्ट वीडियो में अभी बता पढ़ाएँगे।